सभी को मेरा नमस्कार दोस्तों। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Safety Culture के बारे में। जो Safety Culture होती है, Safety Culture में कितने तरह के कल्चर होती है। जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन होती है, ऑर्गेनाइजेशन में जो कल्चर होती है सेफ्टी के, वो दो तरह के होता है। एक होता है पॉजिटिव कल्चर, एक होता है नेगेटिव कल्चर। कोई भी कंपनी हो, ठीक है, <clears throat> हम किसी कंपनी में ज्वाइन करने से पहले हम दूसरों से पूछते हैं कि सेफ्टी का कल्चर कैसा है, मतलब वहाँ का जो माहौल है सेफ्टी के प्रति वो किस तरह का है। ये जो माहौल होता है, सेफ्टी का कल्चर होता है, टॉप मैनेजमेंट से डिसाइड होती है। <clears throat> तो बात करते हैं पॉजिटिव कल्चर के बारे में। तो पॉजिटिव कल्चर में क्या होता है दोस्तों, जो सेफ्टी स्टैंडर्ड से, जो सेफ्टी के प्रति जो लोग उत्साहित हो रहे हैं, जो वर्कर्स होते हैं, स्टाफ होते हैं, वो क्या होता है, पॉजिटिव तरफ होता है, ठीक है। मतलब चाहे एम्प्लॉयज़ हो या फिर एम्प्लॉयर हो, ये सब लोग जो है पॉजिटिव थिंकिंग करते हैं। हमेशा सेफ्टी को जो है स्टैंडर्ड्स जो है वो क्या होता है, फॉलो करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया पॉजिटिव कल्चर। तो नेगेटिव कल्चर में क्या होता है, जो वर्क प्लेस आपका होता है वो पूरी तरह से नेगेटिव का होता है, ठीक है। उसमें क्या होता है, जो एम्प्लॉयज़ होता है, एम्प्लॉयर होता है, वर्कर्स होते हैं, ये लोग जो है सेफ्टी को बाईपास कर देते हैं, ठीक है। इन्हें जो है कुछ ट्रेनिंग वगैरह नहीं मिलता है। ट्रेनिंग मिलने के बावजूद भी जो है इनकी माइंड में हमेशा जो है नेगेटिव कल्चर ही चलते रहता है। तो ये दो तरह का जो है कल्चर होती है, ठीक है। तो हमेशा हमें यही कोशिश करना है कि पॉजिटिव कल्चर अपने साइड पे बनाए रखने के लिए। तो पॉजिटिव कल्चर के लिए क्या होता है दोस्तों, हमारा हेल्थ एंड सेफ्टी का जो पॉलिसी होता है वो होनी चाहिए, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी होना चाहिए दोस्तों ठीक से, ठीक है। और जो हमारे सुपरवाइज़र होते हैं, लाइन सुपरवाइज़र, मिड सुपरवाइज़र या फिर जो हमारे टॉप मैनेजमेंट होते हैं, उनका डेडिकेटिव होना चाहिए सेफ्टी के प्रति, ठीक है। मतलब हमेशा जो है सेफ्टी को सपोर्ट करना चाहिए, अगर कुछ गलत हो रहा है तो उसे एक्शन लेना चाहिए तुरंत, ठीक है। और जो वर्कर्स होते हैं हमेशा उन्हें जो है ट्रेनिंग प्रोवाइड करके उन्हें एजुकेट करना चाहिए दोस्तों। तभी जो होगा हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन होती है एक पॉजिटिव Safety Culture बना पाएगी हमारी ऑर्गेनाइजेशन। नहीं तो फिर क्या होगा दोस्तों, हमेशा एक नेगेटिव Safety Culture में ही हमारा जो साइट है वो हमेशा हो जाती है दोस्तों। तो हमेशा कोशिश करना है हमें पॉजिटिव ही बनाए रखने के लिए। और नेगेटिव में क्या होता है दोस्तों, वर्कर्स हमेशा गलत काम करने लगता है क्योंकि उसे ठीक से स्टैंडर्ड के बारे में पता नहीं होता है, उसे ट्रेनिंग नहीं दी जाती है, ठीक है। क्योंकि वो अनसेफ काम करता है तो उसे कोई बोलने वाला भी नहीं होता है दोस्तों। इसलिए वो सोचता है कि जो डिसीज़न वो ले रहा है वही ठीक है, उसे कोई रोक टोक करने वाला नहीं है। जो सेफ्टी का कल्चर होती है, जो पॉलिसी होती है, उसे कोई कुछ इंपॉर्टेंस वगैरह नहीं दी जाती है। जो मैनेजमेंट होती है, कभी-कभी मैनेजमेंट जो है सपोर्ट नहीं करती है। तो इसी खातिर क्या होता है, जो सेफ्टी का कल्चर होता है वो नेगेटिव कल्चर की तरफ चले जाता है, ठीक है। तो इसलिए जो है परफॉर्मेंस जो है ख़राब हो जाती है ऑर्गेनाइजेशन की।
तो कुछ इस तरह का है जो है पॉजिटिव और ये अपना नेगेटिव Safety Culture दोस्तों। तो हमेशा हमें कोशिश करना है कि एक गुड पॉजिटिव Safety Culture बनाए रखने के लिए। ये बात सही है कि अकेले आदमी हम कुछ नहीं कर सकते, इसके लिए मैनेजमेंट का बहुत साथ देना बहुत ही ज़रूरी होता है। कोशिश कीजिए आप लोग थोड़ा सा सुधार करने के लिए। तो <clears throat> उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का इस टॉपिक में आपको कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए मिला होगा। और अगर मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, जब तक जय हिंद, जय सुरक्षा दोस्तों।